So hello everyone, MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर ऑफिशियली न्यूज़ देख पा रहे होंगे, NEET 2024 वालों को NTA ने डबल सरप्राइज यहाँ पे दिया है। पहला तो यहाँ पर देखो आप, इन्होंने बिना इन्फॉर्मेशन के अचानक से नीट का रिजल्ट जारी कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो आप, नीट यूजी रिजल्ट में स्कैम यहाँ पर सामने आया है कि रैंक का पीडीएफ देख भड़के स्टूडेंट, दोबारा परीक्षा की उठी मांग। और इसी के साथ चलो मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 66 प्लस स्टूडेंटों का यहाँ पर सेम रैंक इनको मिला है। यहाँ पे देखो आप, ये लिस्ट NTA की वेबसाइट पे अपलोडेड है, जहाँ पर आपको मिलेगा कि काफ़ी सारे विद्यार्थी है जिनका रैंक सेम है। तो ऐसे में अब क्या होगा, इधर देखो आप, ये जो विद्यार्थी इनका सेम रैंक है, ऐसा इतिहास में पहली बार हुआ है। नहीं तो एक विद्यार्थी को एक रैंक मिलती थी, दूसरे को दूसरी, तीसरे वालों को तीसरी रैंक, ये रहता था। लेकिन ऐसे में अब प्रवेश कैसे होगा? ऐसे में तो विद्यार्थी लड़ाई झगड़ा करेंगे कि इस विद्यार्थी को वो वाला मेडिकल कॉलेज दे दिया है, रैंक भी जब सेम थी, नंबर भी सेम है, तो उसको क्यों दिया, मेरे को क्यों नहीं दिया। अब मामला गंभीर यहाँ पे होने वाला है। यहाँ पे देखो आप, ये 67 विद्यार्थी जिनके सेम रैंक है, उसके बाद सीधा यहाँ पर रैंक 68, रैंक 2 वाले 3 वाले कहाँ गए, ये देखो आप, पूरा इन्होंने मतलब इतना ये क्या हो रहा है, मतलब आपको देखो सेम रैंक। अभी आपको और भी अपडेट यहाँ पे दिखाते हैं। यहाँ पर भी आप परसेंटाइल सेम देखेंगे और इनके नंबर वैसे सेम है, रैंक सेम है। तो ऐसे में जैसे मान लो किसी विद्यार्थी को मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज लेना है, ठीक है, या फिर मान लो एम्स लेना है, तो ऐसे में अगर मान लो इस विद्यार्थी को मिल गया, इसको नहीं मिला है ना, तो फिर ये विद्यार्थी तो ऑब्जेक्शन कर सकता है कि इसको दे दिया, मेरे को क्यों नहीं दिया, मेरे भी रैंक सेम थी, मेरे भी नंबर सेम है, कैटेगरी सेम है। अब ऐसे में क्या होगा, बड़ा ही कंफ्यूजन क्रिएट यहाँ पे हुआ है। और इसीलिए एक न्यूज़ सामने आई है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाली रिजल्ट को स्कैम विद्यार्थियों ने बताया है और भड़क चुके हैं विद्यार्थी स्टूडेंट। यहाँ पे देखो पूरा न्यूज़, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे नीट यूजी रिजल्ट को तय समय से 10 दिन पहले जारी कर दिया गया है। बिल्कुल सही बात है। टाइम क्या था पहले, 14 जून इन्होंने बताया था कि 14 जून को डिक्लेयर करेंगे, लेकिन अचानक से इन्होंने 4 जून को डिक्लेयर कर दिया। स्टूडेंट के लिए यह रिजल्ट काफ़ी अप्रत्याशित साबित हुआ है। सोशल मीडिया पे NEET 2024 ट्रेंड कर रहा है, लाखों स्टूडेंट उस पर रिएक्ट कर रहे हैं। दरअसल NTA ने NEET 2024 रिजल्ट का पीडीएफ शेयर किया है, जिसमें गड़बड़ी होने की आशंका जताई जा रही है।
इधर देखो आप, नीट यूजी रिजल्ट 4 जून 2024 को जहां एक तरफ पूरा देश लोकसभा चुनाव के नतीजों की तरफ टकटकी लगाए हुए बैठा हुआ था और खुद नीट वाले विद्यार्थी भी यही देख रहे थे सरकार किसकी बनेगी, क्या बनेगी। उनको यही पता नहीं था कि रिजल्ट आने वाला है, क्या होने वाला है, ठीक है। सब ये सोच रहे थे कि सरकार किसकी बनेगी, बड़े बुजुर्ग, अभिभावक, है ना, क्योंकि एनटीए ने पहले कहाँ बताया कि आज आने वाला है रिजल्ट, नहीं बताया। उन्होंने तो पहले बोल दिया कि 14 जून को आएगा, तो विद्यार्थियों ने भी सोच लिया कि 14 जून को ही आएगा, ठीक है। और यहाँ पे चुनाव के नतीजे आने वाले थे और उसी दिन आपका रिजल्ट आ गया, है ना। अब यहाँ पर उसी बीच एनटीए ने जब मतलब सिलसिला यहाँ पे पूरी दुनिया फोकस थी सरकार के ऊपर, उसी बीच एनटीए का फोकस था आपके रिजल्ट पे, ठीक है। रिजल्ट जारी कर दिया, सबको चौंका दिया, मतलब हद हो गई, ठीक है। विद्यार्थी तो मतलब सरप्राइज दिया ही बहुत बड़ा, ऐसे मान सकते हो। और ऐसा पहली बार हुआ है कि रैंक इतनी सारी 67 को मिली है और ऐसे अचानक से रिजल्ट भी पहली बार यहाँ पे जारी किया है। वो भी देखो पूरे देश में चल रहा था कि सरकार के रिजल्ट पे, ठीक है, कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला। अब यहाँ पर देखो NEET 2024 रिजल्ट 14 जून को आने वाला था, लेकिन नेशनल टेस्ट एजेंसी ने बिना किसी पूर्व सूचना के अचानक से ही रिजल्ट 4 जून को शाम को रिलीज कर दिया। फिर देर रात तक NEET 2024 रिजल्ट का पीडीएफ भी अपलोड कर दिया। देखो आप, क्या बात है, सरप्राइज नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे इसको, और वो भी डबल सरप्राइज। तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, झटका तो आपको भी लगा होगा, है ना, और दूसरा झटका तब लगा होगा जो आपको एक्सपेक्टेशन था कि हाँ इतने नंबर आ जाएंगे, जो आपकी आशा थी, जो आपकी उम्मीद थी कि हाँ इतने नंबर आ जाएंगे, लेकिन उतने नंबर मिले नहीं आपको। कहीं ना कहीं पे फेरबदल आपको महसूस हुआ होगा, तब आपको जोर का झटका अवश्य लगा होगा। इस साल देखो आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा फॉर्म अप्लाई हुए थे, जिनकी संख्या यहाँ पर मेंशन है, और उसके बावजूद 67 विद्यार्थियों को यहाँ पे सेम परसेंटाइल मिला है और सेम रैंक यहाँ पे मिली है। टॉपर की बात करें तो टॉपर का देखो यहाँ पे ट्रेंड आपने देख ही लिया होगा, सोशल मीडिया पे, न्यूज़ में आपने देख ही लिया होगा। अब यहाँ पे बात आ रही है कि सोशल मीडिया पे नीट यूजी रिजल्ट ट्रेंड कर रहा है, ज़्यादातर स्टूडेंट नीट यूजी रिजल्ट को स्कैम मान रहे हैं। ये अचानक से कैसे हुआ, क्यों हुआ, रैंक सेम कैसे मिल गई, हमारे नंबर कम क्यों आए, दोबारा आयोजित करवाने की मांग यहाँ पे कर रहे हैं।
आप क्या समझते हो प्रिय विद्यार्थियों, अचानक से रिजल्ट जारी करने के पीछे क्या राज हो सकता है ये एनटीए का? थोड़ा सा दिमाग लगा कि ज़रा बताना, क्योंकि मैं तो आपको बताने वाला हूँ अगले वीडियो में ये अचानक से रिजल्ट जारी इतनी जल्दी क्यों थी। लॉजिक समझो आप, इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक निकल के आएगा और थोड़ा सा दिमाग लगाना और कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी वजह से विद्यार्थी यहाँ पर भड़क चुके हैं बहुत बुरी तरीके से, क्योंकि एक तो देखो आपने देखा होगा कि पहले पेपर लीक का मामला चला था, ठीक है, अब ये चल रहा है कि अचानक से रिजल्ट क्यों डिक्लेयर कर दिया और यहाँ पर जो उम्मीद थी विद्यार्थियों को उतने अंक क्यों नहीं मिल पाए। और इतना ही नहीं, आप एनडीटीवी इंडिया न्यूज़ पे भी देख सकते हो, NEET 2024 result, NEET result घोषित, वेद सुनील कुमार और सैयद आरिफिन समेत 67 कैंडिडेट को यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक फर्स्ट मिली है। कटों में वृद्धि बहुत ज़्यादा हो गई देखो, और यहाँ पे आप देख सकते हो परसेंटाइल, और ये टॉपर किसने किया वो देख लो आप। एयर इंडिया फर्स्ट रैंक हासिल करने वाले उम्मीदवारों में महाराष्ट्र के वेद सुनील कुमार संडे, तमिलनाडु के सैयद आरिफन दिल्ली से, इन्होंने यहाँ पे टॉप किया है। लेकिन देखा जाए तो इनको क्यों माने टॉप, ये भी तो सेम रैंक वाले बच्चे, नीचे वाले भी तो सेम रैंक वाले हैं, इनको भी ऊपर कर देना चाहिए। तो आपका क्या कहना है इसके बारे में, नीट रिजल्ट के बारे में आपका क्या कहना है, आपका ओपिनियन बताओ कमेंट करके सभी विद्यार्थी, क्योंकि आप भी इसके हिस्सेदार हो, आपका भी इसमें कुछ ना कुछ मत होना चाहिए, क्योंकि आपका पूरा अधिकार है। जो भी आप करना चाहते हो ऑब्जेक्शन आप कमेंट कर सकते हो कि हाँ इससे सहमत है हम, नहीं है, सही है रिजल्ट, या फिर कुछ लग रहा है आपको भी, तो वैसा आप टाइप आप बता सकते हो। बाकी पीडीएफ वगैरह और कट ऑफ क्या रहेगा वो सब मैं आपको अपडेट बताने वाला हूँ, बट आपका जो भी ओपिनियन है प्लीज़ कमेंट करके बताएं ताकि हम सभी को पता लगे, क्योंकि आप सभी नीट वाले हो तो आपका फ़र्ज़ बनता है कमेंट के माध्यम से आपका ओपिनियन शेयर करना।